Run. Run.
Hello and welcome. आज toys pitara में मैं लेकर आई हूँ the most iconic super hero Superman action figure. तो आज इस फिगर की अनबॉक्सिंग के साथ साथ हम डिस्कस करेंगे superman की अमेजिंग सुपर पावर्स। तो फ्रेंड्स, ये है superman action figure. आप देख सकते हो इसकी हाइट है 30 centimetre. This is quite heavy और ये काफी स्टेबल भी है। This action figure is replica of Henry Cavill from The Man of Steel. Superman की फर्स्ट बिग बजट मूवी का नाम था superman, जो कि ईयर 1978 में रिलीज हुई थी और उसमें एक्टर क्रिस्टोफर रीव ने superman का रोल प्ले किया था। ईयर 2013 में iconic movie Man of Steel release हुई थी, जिसमें कि superman का रोल हेनरी कैविल ने किया था। और आपको पता है कि superman के चेस्ट पर ये जो एस सिंबल है, इसका क्या मतलब है? हम में से काफ़ी सारे लोग तो उसे एस फॉर superman ही समझते हैं, लेकिन एक्चुअली में इसका मतलब क्रिप्टोनियन लैंग्वेज में होप है। इस फिगर का फेस कट, हेयर स्टाइल और ब्लू आइज कितना कूल लग रहा है, ये हमें हेनरी कैविल की याद दिलाते हैं। उसके अलावा आप देख सकते हो superman का ये blue and red colour combination में अमेजिंग सूट, ये थोड़ा डार्क साइड में है और इसमें मैट फिनिश में डिजाइन दिया गया है। काल एल यानी कि superman क्रिप्टन प्लैनेट पर पैदा हुआ था, लेकिन क्रिप्टन प्लैनेट के एक्सप्लोड होने से पहले ही उसके पेरेंट्स ने उसे अर्थ पर भेज दिया था और अर्थ पर आकर उसे एक नया नाम मिला, क्लार्क केंट। और क्लार्क केंट बड़ा होकर अमेरिकन जस्टिस और लिबर्टी का सिंबल बना। superman ने ये जो रेड केप पहना हुआ है, इसकी क्वालिटी बहुत अमेजिंग है। मोस्टली एक्शन फिगर में ये केप प्लास्टिक लाइक मटेरियल में दिया होता है, लेकिन इसमें प्रॉपर वेलवेटी फिनिश का ये केप दिया गया है और आप देख सकते हो कि इसका साइज भी एकदम अप्रोप्रिएट है। superman के पास है amazing super powers like heat vision, super speed, super strength, super hearing and his iconic flight. इसके अलावा superman के पास है एक्सप्लोसिव सुपर फ्लेयर की पावर, जिससे वो एक न्यूक्लियर बॉम्ब जितनी एनर्जी रिलीज कर सकता है। लेकिन इस पावर को यूज करने के बाद superman को 24 आवर्स तक एक आम आदमी की तरह रहना होता है, क्योंकि फिर उसकी बॉडी को रिचार्ज होने में 24 आवर्स लगते हैं।
बॉडी आर्टिकुलेशन की अगर बात करें तो आप देख सकते हो कि इसके हैंड से 360 डिग्री तक रोटेट करना पॉसिबल है। उसके अलावा इसके लेग को फ्रंट और बैक मूव किया जा सकता है और नेक में से ये लेफ्ट एंड राइट की ओर मूव करता है। इस रेड बटन को प्रेस करने से इसके चेस्ट में लाइट जलती है और साथ में इसमें से म्यूजिक एंड साउंड भी आता है, तो उसे चेक करते हैं। फ्रेंड्स, आपको पता है कि superman अपने हाथों से अपने ही मिनिएचर वर्जन्स भी रिलीज कर सकता है और वो मिनिएचर वर्जन्स फिर superman की मदद दुश्मनों से लड़ने के लिए करते हैं। तो ओवरऑल ये तो कहना होगा कि इस एक्शन फिगर की फिनिशिंग बहुत कमाल की है और इस प्राइस में इतनी अच्छी फिनिशिंग और बिल्ड क्वालिटी मिलना तो ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। इस एक्शन फिगर को देखकर ऐसा लग रहा है कि superman अपना हाथ उठाएगा और अप अप एंड अवे कहकर उड़ जाएगा। तो फ्रेंड्स, superman की इस एक्शन फिगर के साथ मैं अपनी डीसी एक्शन हीरोज की सीरीज की शुरुआत कर रही हूँ and also side by side I am doing a complete series on Avenger super hero, so do check out those videos as well. और toys pitara चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, लाइक ज़रूर करना, बेल आइकन को भी ऑल नोटिफिकेशन में ज़रूर से प्रेस कर देना ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो जब तक मैं अपनी अगली वीडियो के साथ आऊँ तब तक के लिए बाय बाय।